आज प्रियों रभीवार का जो दिन है जो पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है जिसको इसपेसल पाम संडे भी बोलते हैं पिलस खजूर का संडे भी बोलते हैं तो ये परमिश्र का वचर में लिखा है तो हम परमिश्र का दन्यवाद देते हैं और पाम संडे पिलस खजूर संडे आज पूरी दुनिया इसको जानेंगी और मानती है और जिस परकार हम देखते हैं मत्य की किताब और उसका 21 सद्धिया उसका पहला दूसरा पत में लिखा है कि जब यरुसलेम के निकट पहुँचे और जैतुन पहाड़ पर बैत फरो के पास आए तो ईशू ने दो चेलो को ये कहकर बेजा पर जब ईशू मसी यरुसलेम में बिजे परवेस किया उन्होंने तो चेलो को ये कहकर बेजा चेलो को इसमेंसर कुछ बोला किस काम के लिए बोला यहाँ पर हम देखते हैं कि सामने के गाउं में जाओ वहाँ फौशते ही एक घदी भंदी हुई और उसके साथ बच्चा तुमें मिलेगा उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ यदि तुम से कोई कुछ कहे तो कहना कि प्यबू को इसका प्रियोजन है तब है तुरन तुने भेज देगा यह इसलिए हुआ कि जो वचन बविश वक्ताओं के द्वारा कहा गया था वै पूरा हो शियोन की बेटी से कहो देख तेरा राजा तेरे पास आता है वै नम है और गदे पर बैठा है वन लाडू के बच्चे पर जेलो ने जाकर जैसा इशू ने उनसे कहा था वैसा ही किया और घदी और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वह उन पर बैठ गया तब बहुसे लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में बिच्छाएं और अन्य लोगों ने पेड़ों से डालिया काटकर मार्ग में बिच्छाई और जो भीड आगे आगे जाती और पीछे पीछे चरी जाती थी पुकार पुकार कर कहती थी दाउद के संतान को होसना धन्न है वे जो प्रभू के नाम से आता है आकास में होसना तो प्रियों हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं हम देख सकते हैं जिस परकार प्रभू ईश्यू मसी ने अपने शिश्यों को उस गाउं में भेजाता और कहा कि सामने के गाउं में जाओ मौँ फांचते ही एक घदी भंदी मिलेगी और उसके साथ बच्चे तुमें मिलेगा उसको लेकर आना तो हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं तो हम देख सकते हैं कि प्रभू ईश्यू मसी ने उस गदी के बच्चे को ही क्यों चुना शिस्सी लोगों को क्यों बोला कि सामने वाले गाउं में जाओ और उस गदी के बच्चे को लेकर आओ तो प्रियों ये एक बविश्य वानी हम देख सकते हैं तो मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ जिस परकार हमने परमेश्वर के वच्चन में हमने फड़ा तो प्रभू आज के वच्चनों से हमें आशिशित करें मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि प्रभू इश्य मसी ने और कोई उस गदी को छोड़ कर और किसी जानवर को नहीं चुना नमबर एक ना गोड़े चुने ना हाती को चुना लेकिन गदी के बच्चे को ही क्यो चुना मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ जो एक गदा रहता है वो अपने माली के पिरती बिश्वाश योगे रहता है और गदा एक दीन सुवाओ का रहता है आपने देगा हुआ गदे को कभी युद में लड़ाय में नहीं देखा होगा तो इसके लिए उस गदे को ईश्व मसीर ने चुना जो उसके बारे में बविश्वाणी लिखी गई है हम देख सकते हैं जो पुराणे नियम में जकरिया की पुस्तक में यदि हम जकरिया की पुस्तक बाइबल में से पढ़ेंगे और उसका नो अध्याय उसका नो पत्मे मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ महाँ पर लिखा है परमिश्रकवचन में हे सियोन बहुत ही मगन हो हे यरुसलेम जे जे कारकर क्योंकि तेरा राजा तेरे पास आएगा वे धर्मी और उद्धार पाया हुआ है वे दीन है और गदे पर वरन गदी के बच्चों पर छड़ा हुआ आएगा मैं एपरेम के रहत और यरुसलेम के गोड़े नश्ट करूँगा और युद के धनूस तोर डाले जाएंगे और वे जाती जाती से शान्ती की बाते कहेगा वे समुंदर से समुंदर तक और महानन से पृतिवी के दूर दूर देशों तक प्यबूता करेगा तो हम इस जकरिया की जो पूस्तक उसका नो अध्याय उसका नो पद में हम देख सकते हैं यहाँ पर यरुसलेम जेजेकार कर क्योंकि इशो मसी प्रियों आज के दिन यरुसलेम में वो आया और प्रिवेश किया और लिका है क्योंकि तेरा जो राजा तेरे पास आएगा तेरा राजा तेरे पास आएगा वो राजा कौन है? वो धर्मी है वो राजा इशो मसी धर्मी है वे उद्धार पाया हुआ है और नमबर वन वो दीन है तो जिस परकार हमारा प्यबू इश्व मसी दीन है इसी परकार हम उस जानवर के बारे में भी देख सकते हैं जो गदा होता है वो दीन सुभाव का था इसलिए प्यबू इश्व मसी ने उस गदे को क्या करा चुना था ठीक है गदे पर वरन गदी के बच्चे पर छड़ा हुआ आएगा और जिस परकार प्यबू इश्व मसी ने इससे लोगों को सामने के गाओं में उन गदी के बच्चे को लाने के लिए भेजा बोला था और वो लोग लेकर आये तो गदा जो रहता है वो इमानदार रहता ह है अपने माली के पिरती वफदार रहता है विश्वाश योगेता के साथ रहता है तो हम परमेश्व का धन्यवाद देते हैं और परमेश्व प्रियों हम आज के इस वचन से में आशिशित करें उसके बाद हम देखते हैं कि जिस परकार तीसरा पत में लिखा है कि यदि वचन बविशवकता के दोवारा का गया था वह पूरा हो यह इसलिए हुआ जो वचन पुराणे अम N wann Medhiya की किताब द्धा की बोला रe के दिखका इसलिए द्वारा ने द्वारा पूरा ही इसलिए और और अचर्आ एक गदी पे बैठा हुआ एक उद्धार पाया हुआ शान्ति का राजकुमान जो आएगा तो हम परमेश्व का धन्यवाद देते हैं इसलिए प्रियों उस गदे को पवीशु मसी ने चुना तो हम उसका धन्यवाद करते हैं आज की इस वचन से और उसके बाद में हम देखते हैं किसी योन की बेटी से को देख तेरा राजा तेरे पास आता है वे नम और गदे पर बैटा है वरण वो लाडू के बच्चे पर है लाडू है तो वे नम है इशु एक नम व्यक्ति था इशु जैसा इस दुनिया में कोई नम नहीं था ठीक है तो हमें भी कई बार हम एंकार ह वो हमारे जीमन में मैं बनाएंगे और आप अपना दीब नहीं हैं ठीक है वो इसलिए नहीं कि गदे को कोई आदर नहीं करता गदे को कोई सम्मान नहीं करता ठीक है वो इसलिए गदा एक इमानदार जानवर है वफदार जानवर है विस्वाश योगे जानवर है वो दीन है वो अपने मालिक के पिर्थी वफदार रहता है तो जिस परकार प्र भार पाया हुआ था लास्ट में परमेशों ने उसको बढ़ाया और वो नाम दिया जो सब नामों से सुरेष्ट है तो धन्यवाद देते हैं आज के दिन जो आज के पवित्र विश्राम दिन में पालम संडे को मनाया जा रहा है और विशेश करके खजूर संडे भी मनाया जा है क्योंकि ये शुमसी ये रुश्ले में बिजे प्रेश किया उन्होंने और मैं धन्यवाद देता हूं यदि आपको हमारी ये बीडियो पसंद आई हैं तो इसको लाइक करें और साथ साथ सेर भी करें तैंक्यू गोड़ प्लाश्यू धन्यवाद परमेशों आप सब को आ ना में जो बाइबिल कंदर ये मिलता है ठीक है सबको जै मसे की तो आपको आपको आप से